Ram Ram. DLSA Sirmaur at Nahan की तरफ से अपने सारे स्टेक होल्डर्स को राम राम। जी हाँ, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट रामदत्तन वर्सेस देवीराम, जिसने कि 2014 की जजमेंट रामकिशन वर्सेस सेवराम, वहाँ भी राम राम, यहाँ भी राम राम, उसको अपहोल्ड किया। तो पैन इंडिया आउटरीच प्रोग्राम में हमारे stake holders door to door campaigning कर रहे हैं। तो जर, जोरू, ज़मीन, इन्हीं के झगड़े तो वो आपके आगे रख रहे हैं। लॉन्ग स्टैंडिंग डिस्प्यूट को किस तरह आसान से ख़त्म किया जा सकता है वो मैं आपको बताऊं तो है लीगल अवेयरनेस। जब हमारे स्टेक होल्डर्स लीगली अवेयर होंगे, कानून की पकड़ होगी और वो कन्विंस कर पाएंगे कि ज़िद से नहीं, ईगो से नहीं, पारिवारिक कलह को, कलश को ख़त्म करें और लोक अदालतों में जब कानून की पकड़ मजबूत होगी, पैनल लॉयर्स की, लर्नेड मीडिएटर्स की, स्टेक होल्डर्स की और हमारे village legal support care centre को अडॉप्ट करने वाले लॉ स्टूडेंट्स की, हमारे पैरा लीगल वॉलेंटियर्स की, तो वो लोगों को बता पाएंगे कि राम राम वर्सेस राम राम, मतलब कि राम राम 2021 की जजमेंट और राम राम 2014 की जजमेंट में ये कहा गया कि जो आप गिरवी रखा देते हैं ना तो डरने की ज़रूरत नहीं है। अरे गरीब इंसान का ज़मीन गिरवी रखवा कर जो साहूकार थे उनका जो ज़मीन वापस नहीं करते थे और अमीर अमीर होता जा रहा था, गरीब गरीब, ये बातें तो आपने फिल्मों में देखी, लेकिन अब पैन इंडिया आउटरीच प्रोग्राम के तहत जितनी अवेयरनेस हम दे रहे हैं, इससे हमारा वो किसान, वो मार्जिनलाइज्ड अन्नदाता, हमारे 90% जो हिमाचल के गांव में रहते हैं, हमारा 6.7 लाख तो इंडिया में भी अभी भी गांव में रहते हैं, आज भी 70% हम किसान हैं, तो उनके लिए अगर हम कानून की अवेयरनेस ना लाएं, राम राम उनकी ज़िंदगी में राम राम ना कहें, यानी कि राम दत्तन वर्सेस देवी राम और राम किशन वर्सेस सेव राम की जजमेंट उनसे शेयर ना करें, उनको ये ना बताएं कि देखो आपने बुरे वक्त में ज़रूर उठाया होगा पैसा, ज़मीन गिरवी रखवाई होगी, लेकिन ज़मीन के मालिक आप ही रहेंगे। क्योंकि आप पैसा नहीं चुका पाए, इसका ये मतलब नहीं कि आपसे उसने जो भी चीज़ लिखवा लिया कि इतने टाइम पे पैसा नहीं लाओगे तो ये ज़मीन मेरी हो जाएगी, यानी कि चार सौ रुपये लोन नहीं लिए, चार हज़ार का ज़मीन गिरवी करवा दिया। अरे ये तो पुरानी बातें हुई। आज के ज़माने में आप चार लाख का लोन लें और चार करोड़ की ज़मीन आपके हाथ से निकल जाए, ऐसा नहीं होने दिया जाएगा। अब once a mortgage, always a mortgage, nothing but a mortgage and which can always be redeemed को आपको हिंदी में, पहाड़ी भाषा में हमारे किसान भाइयों को समझाना होगा। जय जवान जय किसान केवल कागज़ों का नारा नहीं है, ये लीगल सर्विस अथॉरिटी के तहत हम भारत के किसानों को एश्योर करना चाहते हैं कि कानून में भी आप ही के लिए हमने प्रयोजन बना रखे हैं। ज़र ज़रूर ज़मीन के कारण एक आम इंसान की ज़िंदगी में कोई टेंशन ना रहे। यही प्रयास है 45 दिन में 545 गाँवों को कवर करने का तीन बार, ताकि हम बार बार आपको ये बता सकें, अगर आपकी कोई ज़मीन का ऐसा कोई केस है तो साहूकारों से भी हम ये अवेयर करना चाहते हैं कि इसकी कोई मियाद नहीं होती, कोई लिमिटेशन नहीं होती। एक बार गिरवी हमेशा के लिए गिरवी और हर बार गिरवी और उसको हमेशा तोड़वाया जा सकता है। आप चालाकी से या कागज़ों में कुछ साइन करवा के कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे तो भी यही कानून पाएंगे। जय हिंद, जय हिमाचल।